सो स्टूडेंट्स, अभी हम स्टार्ट करते हैं the third type of optical instrument जो कि हमारे कोर्स में है, that is the telescope. Okay, तो after simple microscope and compound microscope, next one is a telescope. ये ऐसा ऑप्टिकल डिवाइस है जिससे हम डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को देखते हैं, डिस्टेंट ऑब्जेक्ट। ओके, जैसे कि टेलीस्कोप को यूज़ करके इन्फिनिटी डिस्टेंस से जैसे किसी भी सैटेलाइट का या प्लानट के पोजीशन के बारे में स्टडी किया जाता है, तो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट के लिए हम टेलीस्कोप यूज़ करते हैं। ये टू टाइप्स के होते हैं। ओके, एक रिफ्लेक्टिंग टाइप, रिफ्लेक्टिंग टाइप में क्या होगा, उसका जो टेलीस्कोप होगा उसमें मिरर यूज़ किए होंगे, converging mirror, concave mirror generally use किए जाते हैं, हम देखेंगे उसको, ठीक है। तो रिफ्लेक्टिंग टाइप में क्या करते हैं, कन्वर्जिंग मिरर यूज़ करते हैं, और रिफ्रैक्टिंग टाइप में कन्वर्जिंग लेंस यूज़ करते हैं। तो उसी बेसिस पे रिफ्लेक्टिंग रिफ्रैक्टिंग कहा जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम रिफ्रैक्टिंग टाइप देखेंगे, जिसको हम एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप भी बोलते हैं। एस्ट्रोनॉट्स यूज़ करते हैं, एस्ट्रोनॉमी स्टडी किया जाता है। तो रिफ्रैक्टिंग टाइप हम पहले देखेंगे, जिसमें क्या यूज़ होगा, इसमें लेंस यूज़ होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, two converging lenses mounted coaxially at the outer ends of two sliding tubes, ठीक है। दो लेंस इसमें भी, जैसे कंपाउंड माइक्रोस्कोप में टू कन्वेक्स लेंस यूज़ होते थे, इसमें भी दो कन्वर्जिंग और कन्वेक्स लेंस यूज़ होंगे। इसमें भी एक को हम ऑब्जेक्टिव, दूसरे को हम आईपीस कहेंगे। पर यहाँ पे ऐसा नहीं बोल सकते कि ऑब्जेक्टिव मतलब ऑब्जेक्ट के पास होगा, यहाँ पे तो ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है ना, लार्ज डिस्टेंस पे है। तो आई के जो पास है उसको हम आईपीस बोलेंगे और दूसरे वाले को ऑब्जेक्टिव बोलेंगे। यहाँ पे चेंज क्या होगा, ऑब्जेक्टिव का फोकल लेंथ और एपर्चर ये सब लार्ज होगा। कंपाउंड माइक्रोस्कोप में ऐसा नहीं, इसमें स्मॉल था, आईपीस में लार्ज था, पर इसमें ऑब्जेक्टिव का लार्ज होगा और इसमें स्मॉल होगा, स्मॉल फोकल लेंथ होगा, ठीक है। तो एक रे डायग्राम यहाँ से हम समझते हैं, see this, see this ray diagram. ये एक एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप हो गया, ये I L lens है और आई पीस ये ऑब्जेक्टिव लेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखो पैरेलल दिखाए हैं रेज ऑफ लाइट को, इन्फिनिटी से आ रहा है ना, इसलिए हम इसको पैरेलल दिखाए हैं। तो पैरेलल ये इंसिडेंट हुआ, तो इसका फोकस यहाँ पे है एफ ओ, सी दिस. तो क्योंकि इसमें पैरेलल आ रहा है रे ऑफ लाइट, तो फोकस में जाके इमेज बनाएगा। ये एक अपना एक रियल इमेज बनाया फोकस पे, अपने फोकस पे एफ ओ, ठीक है। अब ये इमेज कहाँ पे आ गया, ये इमेज आईपीस के ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में कहीं पे आ गया, सी this optical centre और एफ ई इसका फोकस है, तो उसके बीच में कहीं पे ये आ गया। तो अब क्या होगा, इसका एक वर्चुअल इरेक्ट मैग्नीफाइड इमेज बनाएगा, ठीक है। तो ये रे ऑफ लाइट, ये पैरेलल इंसिडेंट हुआ, ये ऐसे गया, फिर ओके, डिफरेंट डिफरेंट रेज को दिखाया गया है यहाँ पे। ओके, तो इसका एक इमेज यहाँ पे ऑप्टिकल सेंटर से गया तो ये उसी पाथ में ही गया, ठीक है। तो इसको हमने जब बैकवर्ड एक्सटेंड किया तो यहाँ पे A double dash B double dash, ये एक वर्चुअल इमेज बना, ये हम हमें दिखेगा फाइनली। ओके, तो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट का इमेज फाइनली हमें यहाँ पे दिखा है। क्लियर है? तो यहाँ पे हम वही करेंगे कि इसका मैग्नीफाइंग पावर फाइंड करेंगे, ठीक है। तो मैग्नीफाइंग पावर यहाँ पे जो हम फाइंड करेंगे वही सेम बीटा और अल्फ़ा फाइंड करेंगे। ओके, तो बीटा और अल्फ़ा, तो बीटा क्या होगा? बीटा यहाँ पे ये वाला एंगल बीटा है, सी अगेन सी the diagram, ये वाला एंगल बीटा है, सी this angle, ये है बीटा। ओके, क्योंकि फाइनल इमेज जो बनाता है ना एंगल, उसको हमें हम बीटा बोलते हैं। तो ये बीटा है, तो ये बीटा है, तो इस स्मॉल ट्रायंगल में इस बीटा के लिए हम फाइंड करेंगे टेन बीटा के टर्म पे, बीटा इक्वल टेन बीटा लेते हैं, वैसे ही करेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेन बीटा लेंगे तो A dash B dash divided by F O, okay sorry sorry A dash B dash beta is equal to यहाँ पे तुम्हें मिलेगा A dash B dash divided by U E, U E, ठीक है, यू ई लेंगे क्योंकि आईपीस के लिए ये हो गया, आईपीस के लिए this is the object distance, ये जो एफ ओ जहाँ पे है यहाँ से लेके सी टू एफ ओ, ये यू ई लिखेंगे इसको हम आईपीस के लिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। ओके, इसलिए यहाँ पे लिखा गया है beta equal to A dash B dash, see this, beta equal to A dash B dash by U E. Okay, sign convention use किया गया, माइनस you ई लिखा गया। Alpha equal to A dash B dash by F O, ये क्यों हुआ यहाँ से समझेंगे। सी this, alpha इसको हम मानेंगे, ओके, मतलब डिस्टेंस ऑब्जेक्ट से लाइट आ रहा है तो नियर अबाउट इसी को ही हम अल्फा मानेंगे। यहाँ पे हम ऐसा लेंगे कि प्रिंसिपल एक्सिस के साथ जो एंगल बना है that is the alpha, आई के साथ बनाता है पर यहाँ पे नियरली हम ऐसे लेंगे कि डिस्टेंस से आ रहा है लाइट, ये होगा अल्फा, ये अल्फा तो ये अल्फा, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। तो अगर ये अल्फा है तो हम यहाँ पे इसके लिए फाइंड कर सकते हैं tan alpha. Okay, see this, how we can find tan alpha. अगर ये अल्फा है तो A dash B dash divided by क्या होगा, A dash B dash divided by F O. Okay, उसी डायग्राम से डायग्राम बनाएंगे तो पता चलेगा। A dash B dash A dash B dash divided by F O, यहाँ से लेके ये एफ ओ, ठीक है, ये alpha tan alpha, A dash B dash divided by F O, ठीक है। तो इसके बाद बीटा अल्फा मिल गया, डिवाइड करेंगे, so minus F, F O by U E आ रहा है यहाँ पे, okay, minus F O by U E आ रहा है। तो सेम यहाँ पे भी वैसे ही केसेस लेंगे। मैक्सिमम मैग्निफिकेशन कब होता है, जब डी पे फाइनल इमेज बनेगा, डी पे फाइनल इमेज बनेगा। यहाँ पे हमने पूरा का पूरा लेंस फार्मूला यूज़ कर दिया फाइनल इमेज के लिए, मतलब आईपीस के लिए हमने यहाँ पे लेंस फार्मूला यूज़ किया।
ओके, तो ये कैलकुलेशन के बाद हमें क्या मिला, that M is equal to ये माइनस वन बाई यू ही हमें मिला इतना। अब इसको हम लेके यहाँ पे यूज़ कर देंगे, सो एफ ओ मल्टीप्लाई करके यहाँ पे यूज़ कर देते हैं तो हमें ये फाइनली मिलेगा। ठीक है, मैक्सिमम मैग्निफिकेशन के लिए ये मिलेगा मैग्नीफाइंग पावर टेलीस्कोप में। नेक्स्ट क्या होता है, रिलैक्स्ड आई, मतलब फाइनल इमेज कहाँ पे बनता है, इन्फिनिटी पे, तो उसको भी यूज़ करेंगे यहाँ पे। ओके, फाइनल इमेज जाके इन्फिनिटी पे बनेगा, सीधे फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे, तो one by F equal to one by U ही हो जाएगा। उसको यूज़ करेंगे, लेंस फार्मूला यूज़ करेंगे, one by F equal to one by U infinity पे बनेगा ना। ठीक है, तो यहाँ पे फाइनली तुम्हें क्या मिलेगा, minus F O by F E. Okay, तो ये दोनों केसेस के लिए मैग्नीफाइंग पावर हमें मिला। ठीक है, so it is for refracting type telescope, ये फॉर्मूले में मिलते हैं। रिफ्लेक्टिंग में कुछ मैथमेटिकल में फाइंड नहीं करना यहाँ पे। रिफ्लेक्टिंग में क्या होता है, मिरर यूज़ होते हैं। ठीक है, तो रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप हम टू टाइप्स के पढ़ेंगे। एक होता है Newtonian telescope, okay, according to the discoverer यहाँ पे न्यूटोनियन टेलीस्कोप पहले है। इसमें क्या होगा, सी this object infinity पे है, रेज ऑफ लाइट ऐसे पैरेलल आया, इंसिडेंटली पैरेलल आया, तो यहाँ पे क्या लगता है, कॉनकेव मिरर रखते हैं। ये कॉनकेव मिरर है, ठीक है, डायग्राम यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ है। ओके, ये कॉनकेव मिरर है, ऐसे ही डायरेक्टली कॉनकेव मिरर ही हमें बनाना है, कॉनकेव मिरर जैसे रहता है। ठीक है, ये कॉनकेव मिरर है। तो कॉनकेव मिरर में इंसिडेंट हुआ, पैरेलल आया है, तो ये रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ जाएगा, अपने फोकस के पास जाएगा। यहाँ पे है इसका फोकस, यहाँ पे ये जाता, जाके यहाँ पे मीट करता, पर क्या करेंगे हम यहाँ पे एक प्लेन मिरर रख देंगे, एक प्लेन मिरर 45 डिग्री से रख देंगे। ठीक है, एक प्लेन 45 डिग्री से रख देंगे तो क्या होगा, इसमें फिर ये वाला रिफ्लेक्टेड लाइट इंसिडेंट होके अगेन रिफ्लेक्शन होगा। ठीक है, अगेन रिफ्लेक्शन होके आएगा और फाइनली यहाँ पे एक आई पीस रखते हैं, यहाँ पे हमारा आई रहेगा। ओके, एक लेंस रखते हैं यहाँ पे, ताकि यहाँ पे एक इमेज बन जाएगा। ये देखो ऐसे आया, ये ऐसे आया, तो यहाँ पे इमेज बन गया। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा आई होगा तो हमें यहाँ पे ये उसका इमेज दिखेगा। लाइट ऐसे आया, फिर रिफ्लेक्ट हुआ, यहाँ से फिर रिफ्लेक्ट हो गया, यहाँ पे इमेज बना, फाइनली हमें यहाँ से फिर वो दिखेगा। This is the Newtonian telescope. Okay, तो उसमें कनकेव मिरर यूज़ होता है और एक प्लेन मिरर। यहाँ पे क्या होगा, second one Cassegrain telescope. Cassegrain telescope देखो इसमें, इसमें हम दो कनकेव मिरर यूज़ करेंगे। ठीक है, सॉरी सॉरी, एक कन्वेक्स और एक कनकेव। यहाँ पे क्या था, एक प्लेन और एक कनकेव, तो ये कनकेव हो गया, तो रे ऑफ लाइट पैरेलल आया, फिर अपने फोकस की ओर जाना चाहेगा आफ्टर रिफ्लेक्शन, पर यहाँ पे हम रख देंगे कन्वेक्स मिरर को, तो अगेन इससे फिर रिफ्लेक्शन होगा। ठीक है, यहाँ से फिर रिफ्लेक्शन हो कैसे जाएगा, यहाँ पे कहीं पे इमेज बनेगा। ठीक है, यहाँ पे आईपीस होगा और आईपीस के थ्रू हम इस इमेज को देख पाएंगे। ठीक है, यहाँ पे कहीं पे जब इमेज बनेगा तो, तो ये होता है कैसेग्रेन telescope, इसके बारे में यहाँ पे लिखा गया है, हम इसको लिख लेंगे नोट्स। इसका एक होल रहता है, ओके, इसमें एक होल रहेगा तब जाके ना यहाँ पे हमें दिखेगा ये, ठीक है। तो इसके बारे में न्यूटनियन टेलीस्कोप और ये Cassegrain telescope. So these are different types of telescope.